जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में देखेंगे हम लोग ट्रांसमिशन टावर, ठीक है, ट्रांसमिशन टावर के बारे में देखेंगे। इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे what is transmission tower, transmission tower क्या होता है, ट्रांसमिशन टावर के कितने कौन कौन से पार्ट्स लगे हुए रहते हैं, ट्रांसमिशन टावर का हाइट किस पे डिपेंड करता है, किस फैक्टर पे डिपेंड करता है, ट्रांसमिशन टावर में Angle of deviation के अकॉर्डिंग कितने पार्ट्स में बांटे गए हैं, तो वो सब चीज़ों को हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो एक बार फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आपको हमारा यह वीडियो अगर पसंद आएगा तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए अब देखते हैं what is transmission tower. Transmission tower क्या होता है? A transmission tower is a tall structure used to support an overhead power line. Transmission tower क्या है? यह जो हमारा एक टावर जो है स्ट्रक्चर है, ठीक है, यह हमारे क्या करता है, ट्रांसमिशन लाइन के जो ये कंडक्टर है उसको क्या करता है, सपोर्ट करने का काम करता है। In electrical grids they are used to carry high voltage transmission line that's transport bulk electric power from generating station to electrical substation. यह हमारा क्या हुआ, ये जो हमारा जनरेटिंग सबस्टेशन है, जनरेटिंग सबस्टेशन से क्या करेगा, ये हमारे इलेक्ट्रिकल सबस्टेशन जो भी हमारे जहाँ से पावर डिस्ट्रीब्यूट होता है वहाँ तक ये हमारे क्या करेगा, कंडक्टर बल्क पावर को क्या करेगा, ये इसके थ्रू क्या करेगा, हमारे इलेक्ट्रिकल सबस्टेशन जो है वहाँ तक ये पावर को भेजने का काम करता है, ठीक है। Transmission tower also known as power transmission tower. Transmission tower को क्या बोलते हैं हम लोग, power transmission tower कहते हैं, या इसको पावर टावर की भी कहेंगे, या इलेक्ट्रिसिटी पाइलोन भी कहते हैं, ठीक है। मेनली हम लोग का काम क्या हो गया, ये इसका मेनली काम हो गया हाई वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइन क्या करेगा, हमारा बल्क जो इलेक्ट्रिक पावर है इसको जनरेटिंग सबस्टेशन से लेके इलेक्ट्रिकल जो हमारा जहाँ पे पावर डिस्ट्रीब्यूट होता है उस सबस्टेशन तक हमारे पावर को भेजने का काम यह जो है ट्रांसमिशन लाइन ट्रांसमिशन टावर जो है यह एक सपोर्ट की तरह यहाँ से जनरेटिंग सबस्टेशन से इलेक्ट्रिकल सबस्टेशन तक पहुँचाने का काम करेगा।
चलिए आइए उसके बाद हम लोग देखते हैं ट्रांसमिशन tower पार्ट्स डिटेल। ठीक है, tower body and leg of transmission tower. Transmission tower के जो ये लेग बॉडी होता है, ठीक है, यहाँ पे जिस पे ये पूरा टावर जो है खड़ा है, ठीक है, यह इसका एक पार्ट्स है। Transmission tower minimum ground clearance of the lowest conductor point above the ground level is depends upon tower body and leg of transmission tower. Higher the voltage to be transmission, higher will be ground clearance. कहने का मतलब ये आपका ये जो क्या करता है, ट्रांसमिशन टावर का जो हाइट है यह इसके बेस के पे डिपेंड करता है। जितना इसका बेस चौड़ा होगा that means tower का हाइट उतना ज़्यादा होगा, और यह voltage transmission higher will be, यह इससे क्या होगा, इसका ग्राउंड क्लियरेंस उतना ज़्यादा होगा। हमारा ट्रांसमिशन टावर का जितना हाइट होगा तो ये क्या होगा, कंडक्टर का हाइट भी उतना ज़्यादा ऊपर जाएगा। बेस यह क्या करेगा, टोटली जो है ट्रांसफार्मर के लेग और ट्रांसफार्मर के बॉडी पे डिपेंड करेगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं टावर बेस। टावर बेस क्या है? टावर बेस मेनली क्या हो गया, base of tower is main holding of whole transmission tower. Base क्या हो गया आपका, ट्रांसमिशन टावर का जो मेन जो है जिसपे ये पूरा टावर का बॉडी का जो लोड है इस पे रहता है। ठीक है, उसके बाद हम लोग देखते हैं बीम। बीम क्या है? Beam is portion between the cross arms that is used to hold cross arms. देखिए बीम हमारा क्या एक पोर्शन है, टावर का एक पोर्शन है यह, ठीक है, बीम जिसमें हमारा क्या होता है, क्रॉस आर्म को होल्ड आर्म, ये क्रॉस आर्म जो है ये हमारे पूरे ट्रांसमिशन लाइन के टावर का जो हॉरिजॉन्टली जो लोड है इसको क्या करता है, बियर करता है। ठीक है, Cage of transmission tower. Cage of transmission tower कहने का मतलब क्या हुआ, cage is the main structure of the transmission tower. ये जो cage होता है हमारा क्या हो गया, ट्रांसमिशन का main structure of transmission tower which provide the support of whole body of transmission tower. यह क्या करता है, हमारा होल ट्रांसफार्मर के पूरे बॉडी का क्या करता है, स्ट्रक्चर का सपोर्ट करता है। The portion between the tower body and peak is known as cage of the transmission tower. क्या बोल रहा है कि the portion between the tower body, ये टावर के बॉडीज जो है वो एंड इसके पिक, यहाँ जो आपका पिक है इस पे क्या होता है, ट्रांसमिशन टावर के पूरे लोड को मतलब यह बेयर करता है, ठीक है। तो हमारा जो cage ऑफ ट्रांसमिशन टावर क्या हो गया, the portion between the tower body and peak is known as cage of transmission tower, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं क्रॉस आर्म। क्रॉस आर्म क्या है? क्रॉस आर्म जो है हमारा, cross arm is use to hold insulator. ये जो क्रॉस आर्म है ये हमारा इंसुलेटर को होल्ड करता है। इंसुलेटर क्या करता है, सारे कंडक्टर, ये जो कंडक्टर है इसको सपोर्ट करता है, ठीक है। Insulator are use to carry transmission conductor, conductor को ये होल्ड करके रखता है। Dimension of cross arms depend upon the level of voltage to be transmitted. Cross arm का जो आपका डायमेंशन होता है वो किस पे डिपेंड करता है, लेवल ऑफ वोल्टेज। ये जो हमारा क्रॉस आर्म है, ठीक है, ये डायमेंशन किस पे डिपेंड करता है, level of voltage to be transmitted. जितना लेवल हमारा वोल्टेज रहेगा वो इस उसके अकॉर्डिंग ये इसका साइज बड़ा होगा ये, ठीक है। जैसे कम रेटिंग का वोल्टेज रहेगा तो ये कम होगा, ठीक है। उसके बाद इंसुलेटर स्ट्रिंग। इंसुलेटर स्ट्रिंग क्या है, use to carry transmission line. यह जो है हमारा ट्रांसमिशन लाइन को क्या करता है, ढोता है, कैरी करता है, ठीक है। यह जैसे जैसे हमारा वोल्टेज लेवल ज़्यादा होगा, ये इंसुलेटर जो है हमारा वोल्टेज लेवल ज़्यादा रहेगा तो नंबर ऑफ इंसुलेटर में क्या होगा, इंसुलेटर पार्ट जो है ये ज़्यादा इंक्रीज करेगा, ठीक है। ये पोर्सलिन का मान लो बना रहता है तो उसमें नंबर ऑफ डिस्क क्या होगा, ज़्यादा रहेगा। तो उसके बाद हमारा ये जो है हमारा इंसुलेटर स्ट्रिंग, ठीक है, at the voltage level increase, जब हमारा वोल्टेज लेवल इंक्रीज होगा तो ये नंबर ऑफ इंसुलेटर का जो स्ट्रिंग्स होता है, इंसुलेटिंग पार्ट जो होता है इसमें, ये ज़्यादा होगा। अब हमारा आता है टावर टॉप। टावर टॉप क्या होता है? Tower top is use to carry earth shield wire. ये जो हमारा इस टावर के टॉप पे टावर टू टावर जो है कनेक्टेड रहता है, अर्थ वायर या OPGW cable बोलते हैं, ये हमारा क्या होता है, एक टावर से दूसरे टावर के बीच में कनेक्टेड रहता है।
इसको हम लोग जो क्या बोलते हैं अर्थ वायर या OPGW cable का यूज किया जाता है, ठीक है। ये जो हमारा टॉप टावर है, top cross arm is called the peak of transmission tower. ये हमारा क्रॉस आर्म का जो सबसे पीक रहता है उसको हम लोग क्या कहेंगे, पीक ऑफ transmission tower कहते हैं। चलिए अब आइए हम लोग देखते हैं टावर का हाइट किन किन बातों पे डिपेंड करता है, ठीक है। टावर का हाइट किन किन बातों पे डिपेंड करता है। तो देखिए पहला पॉइंट क्या है, vertical gap between the bottom and top conductors. ये हमारा जो टॉप का कंडक्टर्स है, ये बॉटम का कंडक्टर्स जो है, ठीक है, उस पर डिपेंड करता है। ये हमारा जितना इसके बीच का क्लियरेंस होगा, मतलब डिस्टेंस जितना होगा, उस पर ये टावर का हाइट डिपेंड करेगा। मतलब मान लीजिए हमारा लो रेटेड वोल्टेज का ये ट्रांसमिशन लाइन है, उसको पावर एक पावर सब स्टेशन से दूसरे सब स्टेशन जा रहा है, तो हमारा लो रेटेड का वोल्टेज रहेगा लेवल, तो हमारा क्या होगा, इस दोनों के बीच का जो गैप होगा वो कम रहेगा। अगर वोल्टेज रेटेड ज़्यादा है तो ये हमारा क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो इससे हमारा क्या हुआ, ये हमारा डिपेंड करेगा voltage gap between top and bottom of the conductors पे डिपेंड करेगा। उसके बाद देखते हैं as per ground clearance. Ground clearance कहने का मतलब क्या हो गया, हमारा जो है यह वोल्टेज लेवल पे डिपेंड करता है। तो हमारा ग्राउंड क्लियरेंस जब ज़्यादा होगा, मतलब हमारा वोल्टेज रेटेड ज़्यादा है, तो हमारा ये ग्राउंड क्लियरेंस क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो इसके अकॉर्डिंग क्या होगा, ये ज़्यादा होगा तो हमारा transmission tower जो है, टावर का हाइट ज़्यादा होगा। जैसे वोल्टेज लेवल कम है तो ये हमारा transmission tower का हाइट कम होगा। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं gap between the ground wire and top wire. Gap between the ground wire and top wire, मतलब हमारा जो ये गैप पे डिपेंड करता है। ये हमारा क्या बोलता है, gap between the ground wire, नीचे से लेके टॉप वायर। ये जो ग्राउंड वायर हो गया सबसे नीचे वाला टॉप कंडक्टर का, सॉरी बॉटम कंडक्टर का, और ये हमारा ये ग्राउंड वायर जो यहाँ टॉप में लगाया जाता है, इस दोनों के बीच का डिस्टेंस पे भी डिपेंड करता है। जितना ज़्यादा है ये भी वही बात होगी, एज पर वोल्टेज लेवल के अकॉर्डिंग डिसाइड होगा ये। तो ये सब चीज़ें पैरामीटर जो है हमारे डिपेंड करता है टावर के हाइट पे, ठीक है। उसके बाद दूसरा एक और है कि sag of conductor.
Sag पे भी ये डिपेंड करता है। Sag is necessary to level transmission line. Sag जो है ट्रांसमिशन लाइन में जरूरी है। Sag कहने का मतलब ये जो हमारा टाइप इस टाइप से, sag कहने का मतलब ये जो जैसे दो टावर के बीच जो कोई कंडक्टर कनेक्टेड है तो वो थोड़ा थोड़ा क्या होगा, वो लूज पोर्शन में रहेगा, एक you type का शेप बनाता है, ठीक है, उस पर ये डिपेंड करता है। तो हमारा कोई ये जो है हमेशा sag जो है हमेशा क्या होता है, ये हमेशा पूरा एक टावर दूसरे टावर के बीच में बिल्कुल स्ट्रेट कनेक्टेड नहीं रहता है, थोड़ा थोड़ा झुका हुआ या कुछ sag भी बोलते हैं, तो वो रहना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा रिवर क्रॉसिंग टावर। जब हमारा कोई नदी को ट्रांसमिशन टावर क्रॉस कर रहा हो, ठीक है, कंडक्टर जैसे क्रॉस करेगा, जैसे एक नदी के इस साइड टावर है, एक नदी के उस साइड टावर है, तो वहाँ पे हमारा जो है ट्रांसमिशन टावर का डिज़ाइन अलग किया जाता है, हाइट को बढ़ा दिया जाता है, ठीक है। रेलवे हाईवे क्रॉसिंग टावर, यहाँ पे इस बात पे भी डिपेंड करता है, रेलवे है तो हमारे नीचे कोई क्रॉसिंग तो नहीं है, उस चीज़ों को भी ध्यान में रख के ट्रांसमिशन टावर के को डिज़ाइन किया जाता है, जिससे कि हमारा जो नीचे जो कोई लाइन क्रॉस कर रहा है उसका और ये टावर दोनों के बीच का क्लियरेंस मेंटेन रहे। इन सब बातों पे हमारा ये टावर का हाइट डिपेंड करता है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। There are four types of transmission tower as per angle of deviation. Angle of deviation के अकॉर्डिंग टावर को जो है हम लोग चार टाइप में बांटा गया है, A type, B type, C type, D type, ठीक है। ए टाइप टावर कहने का मतलब 0 से 2 डिग्री ट्रांस मतलब रहेगा angle of deviation. B type में मतलब 2 से 15 डिग्री का Angle of deviation रहेगा। सी टाइप में 15 से 30 डिग्री का डेविएशन रहेगा। डी टाइप में 30 से 60 डिग्री का डेविएशन रहेगा। तो ये आपका कहने का मतलब ए टाइप का क्या हो गया, 0 से 2 डिग्री। ये जो है ए टाइप का टावर जो है टेंजेंट और सस्पेंशन टावर को जनरली क्या बोलते हैं हम लोग, ए टाइप का टावर। मतलब टेंजेंट और सस्पेंशन टाइप के टावर को हम लोग ए टाइप के टावर में रखा गया है। ए टाइप के टावर का जो Angle of deviation होता है 0 से 2 डिग्री, मतलब ये जो जैसे आपका Normal tower है इसमें क्या होता है, देखिए आपका Angle of deviation क्या है, 0 से 2 डिग्री। देखिए अब एंगल टावर है या नहीं है, देखिए इसमें क्या होता है कि देखिए हमारा ये जो जंपर है, जंपर कनेक्ट करके हम यहाँ पे एंगल क्रिएट कर रहे हैं, तो दो टावर के बीच का एंगल बना रहे हैं।
ठीक है। तो हमारा जो है स्मॉल एंगल टावर जो होता है उसका क्या होता है, 2 से 15 डिग्री होता है। मीडियम एंगल टावर जो रहेगा उसका 15 से 30 डिग्री रहेगा। लार्ज एंगल टावर क्या होगा, 30 से 60 डिग्री रहेगा। तो यहाँ पे जो है हमारा ये देखिए क्या हुआ है, ये टावर इसे इधर से आया, यहाँ से सीधा क्रॉस कर दिया है, मतलब 45 डिग्री 60 डिग्री के अप्रॉक्स ये क्रॉस हुआ है। तो ये हमारा क्या हो गया, सेक्शन टावर में आ जाएगा, ठीक है, एंगल टावर में आ जाएगा। तो एंगल टावर में देखिए, सेक्शन टावर में जो रहता है क्या होता है, एंगल टावर या टेंशन टावर आते हैं। टेंशन होता है इस पे, इंसुलेटर पे टेंशन आएगा। तो हमारा जो है B type, C type, D type, ये टावर क्या हो गया, सेक्शन टावर में आएंगे। सेक्शन टावर कहेंगे या एंगल टावर कहिए या टेंशन टावर कहलाते हैं, ठीक है। चलिए अब देखते हैं नंबर ऑफ सर्किट के अकॉर्डिंग जो है हमारा टावर कैसे डिजाइन किया जाता है। जैसे ये देखिए, ये टावर का जो डिजाइन है वो अलग अलग होता है, वो बहुत सारे चीज़ों पे डिपेंड करता है। वहाँ का सॉइल कैसा है, वहाँ का वेदर कैसा रहता है, वहाँ का लैंड कैसा है, ये सब चीज़ों पे डिपेंड करता है। तो यहाँ पे देखिए based on number of circuit, circuit के अकॉर्डिंग जो है हमारा ट्रांसमिशन टावर जो है वो सबसे पहला देखिए single circuit tower. Single circuit करने का मतलब इस टावर पे जो है केवल एक सर्किट जा रहा है, जैसे RYB, ठीक है, ये केवल एक ही सर्किट जो है इस टावर पे जाएगा। तो इस टाइप के डिजाइन को जो क्या कहते हैं हम लोग, सिंगल सर्किट टावर। जैसे इस फिगर में देखिए आप, डबल सर्किट मतलब एक साइड कोई एक सर्किट जा रहा है, दूसरे साइड कोई दूसरा सर्किट जा रहा है। तो इस टाइप के डिजाइन को हम लोग डबल सर्किट टावर बोलते हैं। ये मल्टीपल मतलब एक ही टावर पे बहुत सारे सर्किट जो है लगे हुए रहते हैं, तो इसको हम लोग मल्टी सर्किट टावर बोलते हैं, ठीक है। Thanks for watching. Video को शुरू से अंत तक देखने के लिए आप लोग का धन्यवाद। अगर आपको आपका कोई भी suggestion है या कोई कमेंट्स है तो हमारे कमेंट सेक्शन में आप लोग कमेंट कीजिएगा, ठीक है। अगले वीडियो में कुछ इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके हम आपके लिए आएंगे। तब तक के लिए जय हिंद।